नमस्कार कसिश नियूज के इस खास ख़बर पे आप सबों का स्वागत है ख़बर हम इसलिए कह रहे हैं कि बाकई में जो सियासी संग्राम की जो धमक दिख रही है बिहार में कह सकते हैं कि मजबूरी में हम साथ जरूर हैं लेकिन हमें मजबूर ना करें यह सियासी संग्राम उसी दिश्वा में बढ़ चला हैं बंगाल चुनाप परदाम के बाद बिहार के सियासी हलकों में यह खबरे आने लगी थी कि अब कुछ कुछ होने लगा है क्या होने लगा है इसका एहसास आप पिछले 72 घंटों के दौरान कुछ चीजें ऐसी हुई हैं जिनसे आप महसूस कर सकते हैं और यह दोनों तरफ चला हैं दोनों गटवंधन के अंदर चला है और उस सियासी संग्राम में कुछ चीजें ऐसी दिख रही है जो लग रहा है जो दौर कुस दौर को याद की जब आरजेडी और जद्यू साथ था हर दिन सुशिल मोरी जी का प्रेस कॉनफरेंस चलता था और उसी प्रेस कॉनफरेंस के सहारे कुछ चीजें सामने आ रही थी रगवंध प्रसाद सिंग के द्वारा कुछ चीजें सामने लाई जा रही थी कहा जा रहा था कि लालू यादव की सिपासलार अनकंट्रूल कैसे हो सकते हैं भाई विरंद्र का ब्यान आता था सुबह सुबह और थोड़ी दर बात कहते थे मीडिया वाले आ गए देखी हम कुछ अब बोलने के लिए कुछ बुला गया कुछ खंडन भी कर देते थी लेक तो नहीं सरकार पर दोनों में से किसी को भरोशा नहीं है ऐसा ही कुछ लग रहा है और यही वज़ा है कि दोनों पार्टियां जो गटवंधन की पार्टी हैं अपने तरीके से सियासत को साधना भी शुरू कर दिया है शुरुवात अगर हम कहें तो पंचाइत को लेकर जो चीजें सामने आ रही थी क्रेडिट लेने का होर लगा माजी और मुके सहनी आ गया है कि यह क्रेडिट बीजेपी को ना मिल जाए इसलिए यह दोनों आ गया है जरा इस खेल को समझिए और इस संग्राम को महसूस किजिए कि आकिर बिहार में हो क्या रहा है तो आपने देखा कि शुरुवात कैसे हुई पंचाइत परतिनीदियों को लेकर केमिनेट की बैठक हो ही रही थी उसी दौरान तौस हो गया मंत्री पंचाइती राज मंत्री तौस करके यह दिखा दिये कि भाई बीजेपी जो है चाहती है कि वही जनपरतिनीदी बने जो बीजेपी चाहती है मतलब बीजेपी चाहती है कि जो मुखिया है जो परमुख है जो जिलापर से रध्यक्ष है वो बने रहे हैं शुरुवात वहीं से हुई है तो उसको काटने के लिए मांजी और मुकेश सहनी कह सकते हैं कि उस कुनमे के सहारे सियासत साधने की कोशिस की जो नितीश कुमार चाह रहे थे मतलब सरकार में हम साथ-साथ हैं लेकिन दिल मिलना तो दूर अब दिमाग से सब कुछ खेल हो रहा है यह सियासत मतलब होर लगी हुए इस बात को कि हम क्रेडिट ले पंचायत वाली क्रेडिट अगर ट्यूट करके अगर लेके समराठ चौधरी बीजेपी को मजबूत करने की कोशिस कर रहे थे यह पहल बीजेपी की है सरकार नहीं चाहती है कि पंचायत में जो चुनाब कितिती बढ़ती है छे मैने तक तो वो चाहते हैं कि वीडियो और प अब एक तीसरा दौर शुरू हुआ है वो दौर है दलित के सहारे अपने ही सरकार को घेड़ना है जी हां कैसे जरा इसको इस स्यासत को समझिए मुस्लिमानों की तरफ से या मुस्लिम और दलित के बीच अब कमोबेस हर जगा उसने कुछ किसी ने किसी बात को लेकर तनाव हो रहा है बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष अपने फेस्बुक पोश्ट के माध्यम से इसी तरीके कि ये घटनाओं पर सवाल खरी करते हैं और देखते देखते उस सवाल को मंत्री जी आगे ले चलते हैं और फिर सियासी संग्राम शुरू होता है अधिकारिक तोर पे पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बियान देने से जरूर बसते हैं अक्सर पुलिस के कारसली पर सवाल खरा करते हैं मतलब नितीज के कारसली पर सवाल खरा करते हैं ग्री विवाग नितीज कुमार के हाथ में तो संजे जैसवाल नितीज पर हमला वर है या नितीज को जिस तरीके से टार्गेट ले रहे हैं तो फिर बिहार बीजेपी चाहती क्या है जरा देखिए इसी संग्राम को आगे बढ़ाते हुए जीतन नाम माजी आ गया यह गौर कर पर दिखाएंगे कि संजे जैसवाल का वो फेस्बुक पोस्ट जिस पोस्ट पर उन्होंने पोस्ट के साहारे सरकार को घेड़ने की कोशिश की और अपने सियासत के अनुकूल जो पीच है उस पीच पर वो खेलने की के तैयारी कर रखा है फिर जीतन नाम माजी जवाब दे हैं कि पूर्दिया में दलित और मुसलमान एक साथ हैं उनको तोड़ने की कोशिश करने की जवरत नहीं है जो लोग तोड़ने वाले हैं वो कहीं कहीं नुकसान पहुंचानी की कोशिश कर रहे हैं यह सियासी चीरे चल रही है उसके बार फिर बाका में घटना कल घटती है बाका में जो खबरे आ रही है जिस तरीके की खबरे आ रही है वो खब भी अब सियासत का रूप धारन कर लिया है। बीजेपी के एक बिदायक का बियान आया था दोफर में, अभी पार्टी का अधिकारिक बियान आ गया है, कि बहां का मदर्सा विस्फोट मामले की उचस्तर यह जांच होने चाहिए, बीजेपी के पार्टी दपतर के तरफ से अधिकारिक पत्र जारी हुआ है, तो अब सोच स अंदर ग्रिह मंत्रा ले है, तो जरा देखी हम एक एक करके देखी कि इस पर आज दानिस रिजवान की क्या परतिक्रिया आई है, और दानिस रिजवान की परतिक्रिया के बाद, फिर जो परतिक्रियाओं का जो सिलसिला सुरू हुआ है, वो संजे मयूक तक आके थम गया है क्या सिर्फ सियासत यहीं तक सिमट कर रहा जाएगी या फिर यह संग्राम आगे बढ़ेगा जरा पहले एक-एक सिक्वेंस हम चाहेंगे पहले दानिस रिजवान क्या कहा रहे हैं जरा यह पहले सुनिए फिर हम चर्चा करके आगे बढ़ेगा कि अरफिय जंता पाठी के कुछ नेता लगातार अपने बयान बाजी से सरकार को ओовор क outdated करने की कोशिचिच कर रहा हैं यह नेता सरकार के खिलाफ बयान बाजी करके लगातार विपक्ष को सरकार के खिलाफ बोलने का मौपादे रहे हैं इस लिए हिंदोस्तानी आवाम, इस कहने का क्या मतलब हैं कि BJP के कुछ नेता और प्रदेश अध्यक्ष ही बोल ले हैं कोई दूसरा नेता बैदे तो अलग बात प्रदेश अध्यक्ष बोल ले हैं केमिनेट लिटीज केमिनेट के मंत्री बोल ले हैं कि वही ठीक नहीं हो रहा है इसी सिल्सिले में RJD, Congres और बाकि जो बीजेपी की नेता है वो क्या कहरें जरा ये भी आप सुर लिजिए। हम किस भारत का निर्मान करना चाहते हैं तो जिसके आका नरेंद्र मोधी खुद्य कभी स्कूल नहीं देखे तो उधार चाहवे करेंगे कि मदर्शा बंद हो जाएं थोड़ा परने लिखने की बात कर लेंगे भारती जंता पाटी के लोग तो मुझे लगता है कि भारत का भी इसलिए नरेंद्र मोधी के सासनकाल में लगोई 10 करोड पढ़े लिखे नौजवान बिरोजगार हो गया है चुकि जिनके एमेले ही ऐसे हो जो सिक्षा जगत को बंद करने की बात करें फिर बांकी का क्या हो कि विहार को रजातल में ढखे लेकर एक कोड़ीनेशन कमिटी की मांग कर रहे है लो हर एक गटक दल एक 드ूसरे को दीच कर रहे है कोई किसी को उंगली काट रहा है तो कोई हाथ काटने की धमकी दे रहा है तो यह सरकार नहीं चल रही है एक खाना पूर्ती है यह बेमेल गठ बंधन है इस गठ बंधन का बेना गर्प होना ही होना है इसे कोल नहीं रोक सकता और रितीश कुमार जी ने अपनी समाजिक नयाय अपना लोक्तांत्रिक लोकलाज सब को तिलाणी दे दिये सब कुछ भाजपा और आरेसस के हाँ में गिर्मी रख दिये है हमेशा यह सरकार के अंग रहते हुए भी जंग समस्याओं को उठाने का काम किया चाहे वो कोरोना का मुद्दा हो चाहे वो पंचायतों को अधिकार दिलाने का मुद्दा हो सब बातों पर उन्होंने अपना अपना ठीक बेकाव दीपनी करने का हमेशा काम जी हाँ इस पर बीजेपी की भी परतिक्रिया आई है इस सियासत को हम आगे बढ़ाने से पहले जड़ा इस संग्राम को समझ देजे कि बांका पर लेकर विस्पी के बिदाया क्या करे और उसके बाद संजे मयूक हलाक संजे मयूक सधे हुए बीजेपी के खिलारी हैं मीडि असानी से अपने आपको लेफ्ट टर्न लेते हैं जड़ा सुनिये कि पहले मधुवनी में विस्पी के जो विदायक हैं बचौल जो जो अधिकारिक पत्र जारी होने से पहले जिसका ब्यान आया है जड़ा वो भी सुन लते फिर संजे मयूक क्या कहें जड़ा उस पर भी हम भी हम ध्यान आकरिष्ट कराएंगे आपको फिर हम अपने वीरोचीफ असोग मिस्रा के पास चलेंगे पहले लेकिन जड़ा सुन लिजे स्टेप बाइस्टेप तप चीजों को समझने में बेहतर होगा कि मदर्सा में केवल धार्मिक और आतंकवाद की सिक्षा दी जाती है मदर्सा में विस्पोर्ट या सावित करता है कि वहां आतंकवादी कत्विधियां चल रही है वहां आतंकवाद का पाठ नौनिहालों को पढ़ाया जाता है मदर्सा के सिक्षा से आज तक न कोई डॉक्टर इंजिनियर वना है उनको बच्चों को यह सिखाया जाता है कि दूसरा धर्म के लोग काटने योग्य हैं कातिल है वह जब तक इसलाम मस्विकार कर लें तब तक उनको प्रतारित करो टॉड़ यह सब कुछ नितिश्कुमार के नाक के नीचे हो रहा है एक वो भी गटवन्दन था जब दो हजार पांच में सरकार बनी थी जब तक मोदी जी सुसिल मोदी जी और नितिश्कुमार की जोरी रही इस तरह के ब्यानबाजी से विधायक तुकम्सकम बसते ही रहे गिरीराज सिंग भी बोलते थे और दूसरे दिन खंडन कर देते थे चंद घंटों में ही बात बदल देते थे लेकिन इस बार सियासी मिजाज कुछ और दिख रहा है हिंदू मुसलमान के स्पीच पे अब दलित और मुसलमानों के बीच सियासत को घेड़ने की कोशिस हो रही है और इस सियासत के सहारे किस वोट बैंक पे तो कि दलित ही एक ऐसा वोट बैंक है जहां हिंदू को लेकर जहां हिंदुत्वा को लेकर सबसे ज़्यादा हाल की दिनों में उभार देखने को मिला है इसकी एक बज़ा भी रही है कि जिन इलाकों में हिंदू और मुसल्मान की संख्या है और हिंदू की संख्या है जो दलित हैं उनके साथ मुसल्मानों का भी वैभार सामन्तों जैसा ही रहा है और सूगर पालते हैं, मुडगी पालते हैं, उनका तरीका जिवन यापर की अगर तरीका करें तो वो कहीं कहीं मुसलमानों के धार्मिक मानताओं के खिलाफ भी जाता है और हाल के दिनों में जहां कहीं भी तनाओ हुआ है, बिहार में भी, उसमें अधिकांस जगों पर दलित और मुसलमान आमने सामने आ रहे हैं दलित एक बड़ा भोट बैंक भी है, जिस भोट बैंक के सहारे हमें लगता है कि माजी भी घिरते जा रहे हैं माजी की समस्या सबसे जा रहा यह है कि जहां कहीं भी तनाओ हो रहा है, उसमें माजी जिस जाती साते हैं वो कहीं कहीं फ्रंक्फूट पे आके लड़ाई लड़ने की मूड में दिख रहे हैं और बात अगर बेटी की होगी तो सभाविक तोर पर तनाव बढ़ेगा ही बढ़ेगा और उस तनाव में वीजेपी जिस सियासत को लेकर चल रही है तो निशाने पर निटिस आएंगे ही चल यह अब एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं ब्रेक के बाद हम आपको संजय मैउक क्या कर रहे हैं जरा वो भी सुनाएंगे और उसके बाद फिर अपने वीरोचीप से बात करेंगे कि संग्राम का परतिफल क्या होगा सियासी संग्राम को समझने के लिए जो लगातार पिछले एक सप्ता से जो घटना करम है उस घटना करम को आपने समझा क्रोनल कली हम आपको समझा रहे हैं कहते हैं आप इस राजनितिक नेरेटिव में क्रोनल कैसे सिक्वेंस में चीज़ें बढ़ रही है अब जरा संजे में क्या करते हैं जरा आप भी सुन लिजे उसके बाद फिर हम चलेंगे निज्रूम जहां हमारे बीरोचीफ असोग मिसराजी मुझूद है किया अलग अलग है कई मत अलग हो सकते हैं लेकिन एक मत असपस्ट है ऑरस क Jeżeli संब का विश्वास और मानने नितिसक्मार vide के निटवे की सर्कार उश मत पर कहीं भी हम अलग नहीं हैं और हम पर मित्हा आप लगाए गये उन आर्वों के बारे में कुछ नहीं करना बिहार की जनता है सब जानती है। यह देखी यह नेत्रतु के हाथ में होता है, नेत्रतु के समक्स यह बातें गई हैं, नेत्रतु उचित विचार करके.. जी हाँ, संजे मयूप में यही खाशियत है, कि बहुत ही नपयत तले सब्दों का इस्तमाल करते हैं, और कुछ भी ऐसे सब्दों का इस्तमाल इस बीच में नहीं करेंगे, जिससे कुछ सियासी बखेडा खराव जाए. सरकार में साथ हैं, तो निती इसके साथ हैं, यह दिखते रहना चाहिए. और इसमें संजे मयूप सद गुनी हैं, जब तक कोई खास निर्देश नहों, संजे मयूप इस तरह के ब्यान से बस्ते रहते हैं. अमित साहजी के प्रेश सलाकार होने के बाब जूद भी, कभी भी कुछ ऐसे बिवादस्पत ब्यान को लेकर इनकी चर्चा नहीं रही, जिससे पार्टी नितृत्य को कह सकते हैं कि अपमानित होना परा हो, या फिर पार्टी नितृत्य को खंडन करनी परी हो. कि लेकिन चीजें चल नहीं है. अंदर खाने में सबकुछ नहीं है और अंदर खाने में सबकुछ इसले नहीं है कि जिस तरीके से उपेंदर कुसवाहा का कद्ड लगातार जदियू में बढ़ता जा रहा है. वो दिखा रहा है कि आने वाले समय में जद्यू में संगठनात्मक रुप से एक बरे बदलाव होगे और अगर ये बरा बदलाव होता है क्योंकि उपेंद्र कुस्वाहा के लिए अगर जद्यू के पार्टी के समिधान में संसुधन करना परे संसद्य दल के नेता बनाएगे जो राष्टी अधक्स होते हैं कभी नितिश कुमार हुआ करते थे सरद यादव हुआ करते थे और राष्टी अधक्स अभी RCP है और संसद्य दोटका नेता कोई और बन जाए वो भी पार्टी में आये हुए चंद महने ही हुए हैं तो क्या संकेत दे रहा है और अगर उपेंद्र कुस्वाह अगर राष्टी अधक्स बनते हैं तो फिर इस स्यासत का मतलब क्या है क्या बीजेपी से तलखी और बढ़ाने की कोशिस हो रही है क्योंकि लगातार सरद यादब के जाने के बाद उपेंद्र कुस्वाह बीजेपी पर उसी अंदाज में हमला वर है जिस अंदाज में कभी गटवंधन तूटरने से पहले सरद यादब हमला वर रहते थे कि एसी त्याग ही हमला वर रहते थे बियान आता था दिल्ली से सुबह सुबह और फिर पर्तिक्रियाएं आनी शुरू हो जाती थी पटना में उपेंद्र कुस्वहा भी दिल्ली रह रहे हैं उसी तरीके से ट्यूट भी उनका आ रहा है तो एक पूरे संग्राम पर अगर आप होवे का है चलिए अब हमारे साथ निजुरू में असुक मिस्टा जी जुरे हुए हैं असुक जी आप क्या लगता है आपको यह सियासी संग्राम सिर्फ अपने अपने वोट बैंक को मजबूत करने के लिए है या आने वाले समय में एक दूसरे को चुनोती भी दे सकते हैं आपने परत दरपरत अपनी बात रखी है दर्सकों के बीच में तो यह कोई अकस्मात घटना नहीं है और आप कह सकते हैं कि राजनीती में कोई भी चीज असंभव नहीं है सतरंज की जो चाल है याने की जो मुहर है वो मुहरा चला जा रहा है लेकिन सधे हुए रूप में इसको चलाया जा रहा है और निश्चित रूप से आप कह सकते हैं कि इसके आने वाले दिनों में परिनाम भी दिखेंगे आपने साप तोर पर कहा कि जिस तरह से जब महागटवंधन की सरकार थी तो नीतीस की पार्टी याने की जदियू और आरजेडी के पहले छुट भईये नेताओं के द्वारा ही बयानबाजी शुरू हुई थी और उसका परिनाम अंत में दोनों नेत्रित जो बड़े नेता थे वो अलग हुए ठीक उसी तरह से माजी ने जब महागटवंधन छोड़ा था विधान सभा चुनाव से पहले तो उन्होंने आरोप लगाया था कि महागटवंधन में कौडिनेशन कमीटी नहीं है और सरवे सरवा तेजस्वी प्रसाद यादवे महागटवंधन के अन्य एक बाद का आरोप लगया था और उन्होंने कहा था कि तेजस्वी में मुखमंत्री बनने की छमता नहीं है जो अभी हालात हैं उस हालात में आपका सकते हैं कि कभी नितीश और सुसील मोदी की जोरी हुआ करती थी बिहार में और नितीश को अपनी बात मनवाने के लिए ब बीजेपी के कोई नेता कुछ नहीं बोल पाए आकरमक हमला न करें और अगल हमला करते भी थे तो सुसील मोदी पक्ष में आ जाते थे चयाए बिपक्ष का हमला हो या पार्टी के अंदर का हमला हो सुसील मोदी ढाल की तरह नितीश कुमार के समर्थन में खड़े रते थे लेकिन सुसिल मोदी को जब से बिहार की राजनिती से अलग किया गया है तो बीजेपी नेत्रित ने ओईसे लोगों के हाथ में कमान दी है जो नितीस के सामने सर नहीं जुका करके आमने सामने की बात करें और यही बजाए कि संजय जैसवाल जब से अध्यक्ष बने हैं निती इसने चुकी बीजेपी के साथ एलाइंस है तो आर्सीपी सिंग जैसे लोगों को ललन सिंग जैसे लोगों को कमान दी कि चुकी बीजेपी की वो तरफदार रहे हैं और बीजेपी से उनकी अच्छी चंती रही है लेकिन आर्सीपी या ललन सिंग बीजेपी के साथ वो गी रूप से कहने के वो आधी रहें तो ऐसी परिस्तिती में नितीस का जो बोड समीकरन है लब कुस उसको देखते हुए जिस तरह से पिछले विधान सवाज चुनाव में नितीस की पार्टी हासिये पर गई थी वो इसमें अहां भूमिका उपेंद्र कुस बहा का भी है तो ऐसी लिए उपेंद्र कुस बहा सही है इसलिए राजनिती में कुछ भी हो सकता है अगर नेत्री तो परिवर्तन भी जदियू में हो जाए तो कोई असर्ज की बात नहीं लेकिन इतना तैह कि अभी इतनी हरबड़ी में बिहार में उपिय गठबंधन में तोरफोर नहीं होगा औ वो बीजेपी का दामन छोड़ करके महागठबंधन में जाए या लालू परसाधी आदव के साथ जाए लेकिन एक बात है कि नितिस जरूर चाहते हैं कि हमारे सर्थ पर हमारी सरकार हो उसके मुख्या हम है और रहेंगे और यह मेसेज हर समय जाए आपने पंचाय चुनाओ की बात जो कही है जिनका कारशकार 15 जून को खत्म हो रहा है उसमें बीजेपी निया मेसेज देने की कोशिस की कि पंचाय परतिनिद्यों के असली मतलब कह सकते हैं कि बफादार या उनके आप बीजेपी उनकी हिताइसी है और इसलिए मेसेज दिया गया बीजेपी खेमे से समाचार पत्रों में और आम जनता के बीच या फेस्बुक पर या सोशल मीडिया पर कि बीजेपी के चलते ही पंचाय परतिनिद्यों को एक्स्टेंसन मिला है और उनको अब सारी सुधाएं कम सकम अधिकार ना मिले लेकिन बेतन भत्ता तो मिलता रहेगा पाबर्द परामर पी देना चाहती है और खास करके बीजेपी का जो अपना दर्शकों को देना चाहते हैं और वह इनफ्रमेशन यह है कि पिछले गटवंधन में और इस गटवंधन में एक बड़ा फर्क यह है कि बीजेपी सरकार में भले ही साथ है लेकिन सेहरा का जब बात आए सेहरा हैं तो b team है b team नहीं है हम आपके साथ हैं घटवंधन में हैं सरकार में साथ हैं लेकिन अगर कुछ इसी बाते सामने आते हैं कुछ फैसले लिए जाते हैं तो उस फैसले का सहरा हम अदकि सीट जरी रभानेंगे यह एक बड़ा बदला हुआ है बिवाद का वज़ा सिर्फ इतना ही नहीं है बिवाद का वज़ा SP और DM का तबादला भी है कहा यह जा रहा है कि 50% जिले के DM और SP बीजेपी अपने अनुसार चाहती है बिवाद इसको लेकर भी है और यही वज़ा है कि कई अनुमंदल में DSP तीन साल, चार साल से रह रह हौए जाता में भागदारी नहीं चाहती है अधिकारियों के पोस्टिंग में भी भागदारी चाहते हैं बिवाद की वज़ा यहीं का बिवाद बाद और संजे जैसवाल बार बार जो मुखमंत्री पर हमला बोलते हैं, लौन और डर के सहारे, इसकी भी एक बड़ी वज़ा ये माना जा रहा है, लेकिन इन सबसे इतर जो एक बहत्पुन बात है, मुस्लिम और दलित राजनीत की बिहार में, असोग जी जो सवाल खरे किये जा र करता है, और उसके बाद कहना कि मदर्सा को बंद किया जाए, तो ये सीधे तोर पर निटीश कुमार का जो यूएसबी रहा है, अल्प संख्यक वोट को लेकर, उसको चुनोती दे रही है बीजेपी, क्या लगता है कि अब ठीक है, सरकार तो हम साथ साथ हैं, लेकिन बैचा हम उन विचार धाराओं को लेकर अब समझोता नहीं करेंगे, क्या ये बाते अब साफ संकेत के रूप में सामने आ गया है? अब साथ करना चाहती है कि हम किसी भी कीमत पर हिंदूत से समझोता नहीं कर सकते हैं, और डलित चुकी एक बहुत बड़ा बोट बेंग है, तो डलितों के सारे चुकी, बीजेपी को कहा जाता है कि वो सबरनों की पार्टी है, अगरों की पार्टी है, तो उसमें वो संख्यकों पर दवा बनाने के लिए और खास करके जो नितिश कुमार का जो यूस पी रहा है, वो यूस पी सिर्फ संख्यक समर्थक न रहे, और इसी परिस्तिती में बीजेपी हर समय हमलाबर हो रही है, ताकि उसका असोत मिस्रा जी जुरे हुए थे निउस रूम से, इन संख्राम में का परिणाम क्या आएगा, अंदाजा लगाना थोड़ जल्दवाजी होगा, मतलब अभी फिलहाल कुछ उलट पलट हो जाए, यह संभब नहीं है, क्योंकि मजबूरी की बात है, हम मजबूरी में साथ साथ हैं, और अगर हम मजबूरी में साथ साथ हैं, ते य दिखने लगे हैं, सरकार बने हुए, पांच-छे महने हुए हैं इसी दोरान, अब पहली वाली बात नहीं रही, हम अपने एजेंडे पर खूल कर काम करेंगे, और जो एजेंडा सुट करेगा हम है, उस एजेंडे पर अगर आपकी छबी पर भी प्रोहाब परे, तो हम उस सबी की चिंता नहीं करेंगे, सेकलिडिजम का जो फेस दिखाने की निटी कोशिश करते हैं, उस फेस पर सीधी चुनावती है, अब बीजेपी देनी शुरू कर दिये हैं, चले खास कार्जकरम सियासी संक्राम को यहीं समाप्त करते हैं, फिलहाल हमें इजाज़त दीजिए नहीं आवसकार